किसानों का गला घोंट रही है।
अगर कोई ठोस सबूत है मुझे आप लिख के दें।
मध्य प्रदेश में बारिश के मौसम में बीज पर सियासी पारा बढ़ा हुआ है। अमानक बीज को लेकर Congress और बीजेपी एक दूसरे पर हमलावर है। वार पलटवार का दौर जारी है। Congress के प्रदेश अध्यक्ष Jitu Patwari ने बीज कंपनियों पर सरकार के साथ मिलकर करप्शन करने के आरोप लगाए हैं, तो वहीं सरकार ने Congress इसकी जांच के लिए सबूत मांग लिए।
घास के खेत में गेहूं।
जीतू का प्रहार, बीज ने किया बंटाधार।
बीज कंपनी तथा बीज प्राधिकरण की मिलीभगत किसानों का गला घोंट रही है, किसानों के साथ अत्याचार कर रही है।
बीज कंपनियों ने किया भ्रष्टाचार।
मतलब उस किसान ने जिसने चार हजार रुपए कुंटल का सोयाबीन था वो सीधा आपने बेच दिया दस हजार से बीस हजार रुपए कुंटल, मतलब छह हजार से लेके सोलह हजार रुपए उससे कमाया और उसका पचास प्रतिशत ऐसा बंदरबांट होता है।
मंत्री का पलटवार, Congress का आरोप निराधार।
उनके पास अगर कोई ठोस आधार है, अगर कोई ठोस सबूत है, मुझे आप लिख के दें, अपने लेटर पैड पर लिख के दें, वो लेटर हेड पर।
MP में बीज को लेकर सियासत तेज हो गई है। Congress प्रदेश अध्यक्ष Jitu Patwari ने किसानों को दिए जा रहे अमानक बीज को लेकर राज्य सरकार पर निशाना साधा है। पटवारी ने कहा कि प्रदेश में बीज कंपनियां सरकार की मिलीभगत से जमकर भ्रष्टाचार कर रही हैं। बीज कंपनियों ने सबको कमीशन बांटा है। मंत्री से लेकर संतरी तक सबको कमीशन दिया जा रहा है, जिसकी शिकायत ईओडब्ल्यू से की गई है। वहीं Jitu Patwari के आरोपों पर पलटवार करते हुए कृषि मंत्री एंदल सिंह कंसाना ने कहा कि Congress सिर्फ आरोप ना लगाए, सबूत दे तो मामले की जांच करवाई जाएगी। आज इसी मुद्दे पर मध्य प्रदेश की महाडिबेट में करेंगे चर्चा।
बीज कंपनियों और सरकार पर Jitu Patwari के इस आरोप में कितना दम है? Congress MP में होने वाले उपचुनाव में कहीं किसानों का मुद्दा भुनाने की तैयारी तो नहीं कर रही है? मध्य प्रदेश की महा डिबेट में आज इन्हीं तमाम सवालों के जवाब जानने की कोशिश करेंगे। आज के सवाल रहेंगे, पहला सवाल रहेगा किसे मिला कमीशन, Congress के आरोपों में कितना दम है? अगला सवाल रहेगा, मंत्री ने दी है चुनौती कि सबूत लाइए जो आरोप लगा रहे हैं, तो क्या Congress करेगी स्वीकार? तीसरा सवाल रहेगा, उपचुनाव नजदीक है, क्या इसीलिए किसानों के मुद्दे पर राजनीति हो रही है? इन तमाम सवालों के जवाब हम ढूंढेंगे। हमारे साथ तमाम खास मेहमान जुड़ चुके हैं, उनका परिचय आपसे करवा देते हैं।
Congress के पूर्व विधायक हैं शैलेंद्र पटेल जी जुड़े हुए हैं हमारे साथ, सतीश एलिया जी हैं, वरिष्ठ पत्रकार हैं, प्रदेश अध्यक्ष हैं भारतीय किसान यूनियन के अनिल यादव जी, और इंतजार रहेगा बीजेपी के प्रवक्ता का भी हमें ज्वाइन करने का, जो उम्मीद करें कि जल्द ही ज्वाइन कर लेंगे। लेकिन पहला सवाल मेरा शैलेंद्र पटेल जी आपसे ही है, क्योंकि आप ही की पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष ने इतने गंभीर आरोप लगा दिए हैं, सबूत मांग रहे हैं मंत्री, कृषि मंत्री, देंगे क्या आप लोग सबूत?
देखिए, सबूत की जहाँ तक सवाल उठता है, पहले ही शिकायत ईओन डब्ल्यू में आ, किसान संगठनों के द्वारा की गई है। आज पारस सकलेचा जी इस आ, प्रेस कॉन्फ्रेंस में मौजूद थे, पाटिल जी मौजूद थे, उन्होंने लंबी फहरिस्त दी है, जगह जगह उन्होंने आवेदन पहले ही दिए, पिछले दो साल से लगातार इस मुद्दों को उठाते आ रहे हैं, शिकायतें लगातार की गई हैं और आरटीआई के अंतर्गत उनको जवाब भी उन सब चीज़ों को लेकर मिले। मैं थोड़ा सा इस मामले को आपको बताना चाहता हूं ताकि दर्शक समझ सकें कि हुआ क्या है। एक्चुअली जिस तरीके से बीज जब बोया जाता है, प्रमाणीकरण के लिए वहां से प्रमाणीकरण अधिकारी की नियुक्ति होती है जो कि बीज निगम करता है, लेकिन देखा यह गया है कि जिस जहां पर कोई खेत ही नहीं है, तालाब है, वहां पर भी उन्होंने शो कर दिया कि यहाँ पे बीज का प्रोडक्शन हो रहा है। जहां पर बिल्कुल पथरीली जमीन है वहां पे भी उस जमीनों का शो कर दिया कि यहाँ पे भी बीज का प्रोडक्शन प्रोग्राम हुआ है, और जहां पर बगीचे हैं वहां तक भी उन्होंने बीज प्रोग्राम का प्रोडक्शन का शो कर दिया। हालत यह है कि उज्जैन का एक मामला है जहां पर बाढ़ पीड़ित में जब बाढ़ आई, कहीं ना कहीं वर्षा से फसल प्रभावित हो गई, वहां पर भी उन्होंने कहा कि यहाँ पे बीज प्रमाणित अधिकारी ने कहा कि यहाँ से बीज का प्रोडक्शन हुआ है। एक्चुअली में बीज का प्रोडक्शन हुआ ही नहीं, वो मंडियों से या जो कि बीज नहीं था, अनाज था, उसी को खरीद कर और टैग लगाकर उसको बीज के रूप में बेच दिया।
हम्म।
और जो कि बीज चाहे वो सोयाबीन का पाँच या छह हजार रुपए का था वो पंद्रह हजार रुपए में बिका, या गेहूं जो ढाई हजार का था वो पांच हजार रुपए में बिका, लगभग दूनी कीमत हो गई। किसानों को उससे कोई फायदा नहीं हुआ। ये सारा का सारा फायदा उन बीज कंपनियों का हुआ। यहां तक भी उसमें हुआ है कि दो कंपनियों ने एक ही किसान को पंजीकृत कर दिया कि वो दो ही कंपनियों को अपना बीज प्रोडक्शन दे रहा है। उदाहरण के लिए अगर बीस क्विंटल वहां पर बीज का प्रोडक्शन हुआ तो बीस क्विंटल वो एक कंपनी को दे रहा है और बीस ही क्विंटल दूसरी कंपनी को दे रहा है। तो जब बीस क्विंटल पैदा हुआ तो चालीस क्विंटल देगा कहां से? तो ऐसे तमाम बिंदु सारे के सारे आरोप पत्रों में हैं और निश्चित रूप से जब प्रेस कॉन्फ्रेंस आदरणीय अध्यक्ष जी ने ली है तो हम उसकी शिकायत लेटर पैड पे भी करेंगे।
हाँ ठीक है।
मैं एक चीज और कहना चाहता हूं, बड़ा मार्मिक मामला है कि जो बीज सोसाइटियां छोटी छोटी हैं उनको फायदा नहीं मिल पा रहा है क्योंकि वो किसानों की इकट्ठा होकर कर रही हैं, किसानों के बीच में जा रही हैं।
हम्म।
लेकिन जो बड़े बड़े रसूल वाले लोग हैं, जिनका अपना रसूल है, जिन कंपनियां हैं, ये सारे का सारा गोरख धंधा कर कर बीज प्राधिकरण अधिकारियों से लेकर मंत्री से लेकर तमाम एमडी तक मिलकर एक ऐसा गोरख धंधा कर रहा है कि जिससे किसान भी नुकसान में, क्योंकि उसको अच्छा बीज नहीं मिल रहा, उसको मंडी का माल मिल रहा है या क्वालिटी का माल नहीं मिल रहा है, और, और सारा का सारा नुकसान उसको हो रहा है।
ठीक है। नेहा बग्गा जी हमें ज्वाइन कर चुकी हैं, बीजेपी के स्पोक्स पर्सन हैं, उनसे जवाब लेंगे आपके इस इन आरोपों पर। पहले लेकिन मैं अनिल यादव जी आपका रुख कर रही हूं, आप प्रदेश अध्यक्ष हैं भारतीय किसान यूनियन के, आप बताइए Congress के इन आरोपों पर कि किसानों के साथ किस तरह से छलावा हो रहा है, ठगी हो रही है और एक पूरा नेक्सस काम कर रहा है इसके पीछे, ये आरोप Congress लगा रही है।
नहीं, बिल्कुल ठीक है, Congress का आरोप अपनी जगह सही है और ये आज से नहीं हो रहा है, ये काफ़ी समय से हो रहा है, लेकिन ये सही समय नहीं था और चुनाव के पहले ही अगर इस मुद्दे को उठा लिया होता तो ज़्यादा होता, अच्छा होता कि आज के समय में पूरी सोयाबीन वगैरह की बोनी हो गई है, धान वगैरह की बोनी हो चुकी है। इस समय पे खैर राजनीति हो रही है, लेकिन सही है, राजनीति होना चाहिए, किसानों के मुद्दे हैं, राजनीतिक लोग राजनीति नहीं करेंगे तो किसानों का भला कैसे होगा। तो बात दरअसल ये है कि पूरे मध्य प्रदेश में ये गोरख धंधा चालू है। खाद बीज की बात अगर करें जाए तो आज, आज के उसमें खाद की भी शॉर्टेज आ रही है, नकली खाद भी आ रहा है। बीज वगैरह का क्या करते हैं कि जो व्यापारी हैं, बड़े उद्योगपति हैं, जो का-, इनके कार्यकर्ताओं से मिले हुए वो मंडियों से मोटा अनाज खरीद के और घर में ही सील सिक्के कुछ तो लगा लगा करके बेचते हैं। ऐसे हमने देवास जिले में पकड़ा, हरदा में पकड़ा, कुछ ऐसे व्यापारी जिन पे डीडीए ने कार्रवाई नहीं करी हमारी शिकायत के बावजूद। और बड़े पैमाने पर किसानों के खेत में बोए जाने के बाद में जैसे कृषि मंत्री जी प्रमाण मांग रहे हैं तो किसने कितने किसानों के घर बर्बाद हो गए, खेत बर्बाद हो गए, तो उसको प्रमाण की आवश्यकता लग रही है आज भी। तो ये बहुत ही दुखद घटना है, दुखद बात है कि किसान का जिनका घर बर्बाद हो जाता है, जिनका खेत बर्बाद हो जाता है, उसको प्रमाण मांग रहे हैं आज। बस सिर्फ राजनीति अगर करना है तो वो अलग बात है, लेकिन गरीब किसान मजदूरों को छाती पे मूंग दल करके अगर राजनीति कर रहे हैं, अगर उनका नुकसान सह करके अगर प्रमाण अगर मांग रहे हैं तो दुख भरी बात है कि आप सत्ता में रहते हुए और प्रमाण की आपको आवश्यकता लग रही है, तो आप क्या कर रहे हैं बैठे बैठे? अगर विपक्ष से आपको आवश्यकता लग रही है कि प्रदेश के अंदर क्या हो रहा है तो फिर आपका बैठने का कोई औचित्य नहीं, आपको सत्ता छोड़ देनी चाहिए।
हम्म, ठीक है,
तो अगर आप सत्ता में बैठे हैं तो आपको प्रमाण की आवश्यकता नहीं लगनी चाहिए। पूरे प्रदेश के अंदर भरपूर तरीके से अमानक बीज बिक रहा है। ये आप बैतूल ले लीजिए, राजगढ़, नरसिंहगढ़, मैं तो पूरे प्रदेश को देख रहा हूँ, मुझे मालूम कहाँ कहाँ से क्या क्या खबर आ रही है। अभी मूंग खरीदी को लेकर के तांडव हो रहा पूरे प्रदेश के अंदर कि ये लोग मूंग खरीदी नहीं कर रहे हैं। कैसे करके मूंग खरीदी प्रदेश के अंदर की जाए, बारिश में किसान परेशान हो रहा है। तो ये, ये अगर इन, इनका, इनको भी प्रमाण चाहिए कि मूंग है या नहीं है प्रदेश के अंदर, तो ये तो हर चीज़ का प्रमाण मांगेंगे। भाई लॉट तो जारी किए जाए, कम से कम किसानों का मूंग खड़े खरीदा जाए। अभी लहसुन जो है नंबर दो से चीन से आ रही है।
ठीक है, ठीक है, जवाब ले लेते हैं। नेहा बग्गा जी, नेहा बग्गा जी, सुना आपने, विपक्ष को भी सुन लिया और यहाँ पर आपने सुना बाकियों को भी कि क्या कहना है अनिल यादव जी का, कि किस तरह से आप लोग प्रमाण मांग रहे हैं। आपको तो आपकी सरकार है प्रदेश में, आपके मंत्री को तो ये कहना चाहिए कि हम चुनौती दे रहे हैं कि ऐसा नहीं हो रहा है, लेकिन आप सबूत मांग रहे हैं। ये आरोप है इनके।
देखिए, Jitu Patwari जी की मूल समस्या ये है कि वो पार्टी को तेल लेने भेज रहे थे अपने चुनाव में और जनता ने उन्हें तेल लेने के लिए भेज दिया था, और जिस प्रकार के परिणाम आए हैं, अब ये जूतम पैजार की स्थिति kamalnath जी और Jitu Patwari की है।
Jitu Patwari जी उस बात की बात ज्यादा करना चाहते हैं जो पंद्रह महीने की kamalnath जी की सरकार थी, जिसमें एक से लेकर दस तक की गिनती तो राहुल गांधी गिन के गए थे कि किसानों का कर्ज माफ हो जाएगा। फिर kamalnath जी ने पीले नीले हरे फॉर्म में इन किसानों को अटका दिया था। वो दंगे भी आपको याद होंगे जिसमें स्वयं Jitu Patwari जी थे। तो जो Jitu Patwari जी बार बार कह रहे हैं उसका इशारा यही है कि पंद्रह महीने में जितना भ्रष्टाचार, जितना घोटाला, जितना किसानों के साथ वादा खिलाफी हुई है, उन सबकी जांच हो। और जांच करने के लिए भारतीय जनता पार्टी की सरकार तत्पर है। इसीलिए तो जिन किसानों को ये बदहाली में छोड़ के गए थे, जिनसे इतना इतना ब्याज दिया करते थे, आज शून्य प्रतिशत पर उन्हें ऋण दिया जाता है। जिन किसानों को इनने मरने के लिए, आत्महत्या के लिए छोड़ दिया था, आज उन किसानों को प्रधानमंत्री सम्मान निधि के माध्यम से राशि एक उपलब्ध कराई जाती है, जिससे उनके छोटे मोटे खर्चे और उनको एक प्रकार का संबल प्राप्त हो।
नहीं, लेकिन जो बीज को लेकर इनके आरोप हैं कि पूरा एक नेक्सस काम कर रहा है,
जिन किसानों को इन्होंने ऐसा, वहीं आ रही हूं, वहीं आ रही हूं, वही आ रही हूं कि ये जो नेक्सस की जो ये बात कर रहे हैं, वो एक नेक्सस इन्होंने पैदा करने का काम पंद्रह महीने की सरकार में किया था और इसके प्रमाण जो Jitu Patwari जी के पास है, मैं तो आपके चैनल के माध्यम से आग्रह करना चाहती हूं कि श्रीमान Jitu Patwari जी, आपकी जो भी कुंठा है, आपके अंदर जो भी आक्रोश है, आपको बिना डरे खुलकर सामने आना चाहिए।
तब तक डिबेट ही खत्म हो जाएगी बग्गा जी।
और अगर आप किसानों के वाकई में हितैषी हैं तो आपको उन कागजों को सार्वजनिक करना चाहिए, जिससे कि ये पता चले कि किस प्रकार का भ्रष्टाचार उस पंद्रह महीने की Congress की सरकार में हुआ। और मैं तो दावे के साथ आपसे ही कह सकती हूं कि जितना भ्रष्टाचार है उस पंद्रह महीने की सरकार का है, क्योंकि हमें याद है कि खाद के लिए किस प्रकार से सिर्फ टव्वल होती थी, हमें याद है कि किस प्रकार से बीज नकली बांटने के एक गिरोह सक्रिय हो गया था।
नहीं तो क्या अब करप्शन नहीं है आप ही कह रही हैं? अब कोई परेशानी नहीं है नेहा बग्गा जी?
नहीं, देखिए, भारतीय जनता पार्टी, मैं आपसे तथ्यों पर बात कर रही हूं और प्रश्न ये है कि उस समय का सिंचाई रकबा और आज का देख लीजिए। यूपीए की सरकार थी केंद्र में Congress पार्टी की, पर लगातार मध्य प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी की सरकार होने के बाद भी कृषि कर्मण अवार्ड आते रहे।
नहीं, किसानों की बेहतरी के लिए आपकी सरकार ने कदम उठाए हैं, ये मध्य प्रदेश में आपको जनता ने समर्थन भी दिया है, वो बात नहीं है।
लगातार मध्य प्रदेश का किसान जो है वो सशक्त हुआ है।
बात इन आरोपों पर हो रही है जो ये आरोप यहाँ पर लगाए जा रहे हैं। शैलेंद्र पटेल जी ने भी लगाए आरोप, अनिल यादव जी ने भी लगाए। उन्होंने माना कि राजनीति हो रही है, लेकिन वो कह रहे हैं कि होनी चाहिए राजनीति, किसानों की दुर्दशा सामने आनी चाहिए, भले ही राजनीति के नाम पर आए। तो आप बताइए कि आपकी सरकार ने जो बेहतरी की बात कही है तो फिर आरोप क्यों लगा रही है?
देख, मैं तो स्वयं कह रही हूं कि मैं तो स्वयं कह रही हूं कि चोरी हुई, मैं तो स्वयं कह रही हूं कि चोरी हुई, चोरी हुई, चोरी हुई। जिस तरीके से Jitu Patwari जी आरोप लगा रहे हैं, वो कागज प्रमाण सारे दे देने चाहिए, क्योंकि Jitu Patwari जी जिस ओर इशारा कर रहे हैं वो तो पूरी भ्रष्टाचार की ही सरकार थी, चाहे ट्रांसफर पोस्टिंग हो, चाहे रोजगार के नाम पे चार हजार बेरोजगार रुपए बेरोजगारी भत्ता के नाम पे युवाओं को ठगने की बात हो, चाहे बेटियों के विवाह निकाह का पैसा खा गए, और तो और छोड़िए नवजात शिशुओं के आंगनवाड़ी का पैसा खा गए ये सरकार।
नेहा बग्गा जी, तभी तो वो सरकार पंद्रह महीने रुकी, पंद्रह महीने ही टिक पाई ना। अगर आप जो तमाम बातें कह रही हैं ऐसा था जनता ने तो दिखा दिया, उसके बाद क्या हुआ? आपकी पार्टी की सरकार है, लगातार आपको समर्थन मिलता रहा है।
मैं तो ये कह रही हूँ कि हाँ, उस पंद्रह महीने में भ्रष्टाचार हुआ है, आपके पास प्रमाण है, आप कागज दिखा दीजिए। कागज जो है आज आप एफआईआर, भाई पीसीसी के अध्यक्ष है, कोई छोटा आदमी नहीं है।
शैलेंद्र पटेल जी, हवा में आरोप लगाए हैं क्या आपके प्रदेश Congress अध्यक्ष ने?
अगर उनके पास इतने सारे प्रमाण है तो दिल में रख के ना बैठे। आज एफआईआर करानी चाहिए,
हवा में आरोप लगा दिए, सिर्फ
देखिए
किसानों
कहने को आरोप लगा दिए।
देखिए नेहा, देख, देखिए अपर्णा जी, देखिए, सवा चार साल से मध्य प्रदेश में उस सवा साल की सरकार के बाद भारतीय जनता पार्टी की सरकार है।
के साथ कोर्ट में जाने का दरवाजा है।
अगर कहीं भ्रष्टाचार हुआ तो हमारे जो नेताओं ने किया था उनको जेल के पीछे भेज देना था, वो तो किया नहीं। अब जब भी आरोप लगाते हैं, आज की तारीख तक साढ़े बीस साल में लगभग लगभग आप ये देख लीजिएगा कि उन्नीस साल से ज़्यादा भारतीय जनता पार्टी की सरकार इस प्रदेश के अंदर है और इन इन सालों में ये सारा घपला घोटाला हुआ, कोई सवा साल के अंदर नहीं हुआ। हम सारी बातों को ले जाके सवा साल में कर देंगे तो हम ये आज के इस टॉपिक से हट जाएंगे। किसान की पीड़ा है, उसको अच्छा बीज नहीं मिल रहा है, अच्छी खाद नहीं मिल रही, वो हम बातचीत नहीं कर रहे हैं। किसने किया? अगर Congress के लोगों ने किया है तो आप निश्चित रूप से उन्हें कल जेल में भेज दीजिए। सबसे पहले हम आपका स्वागत करेंगे, सार्वजनिक रूप से स्वागत करेंगे अगर आप ऐसा करते हैं। सिर्फ कह देने से नहीं होगा। जब ये सारी की सारी बातें जब आई, जब आरटीआई से निकल कर आई, सारे डॉक्यूमेंटेशन पारस सकलेचा जी और पाटिल जी लेकर आए, सारे तथ्यों पर अध्ययन होने के बाद प्रदेश अध्यक्ष Jitu Patwari जी ने वो पीसीसी ली और ये सब देखने में आ रहा है। लगातार किसान लोग इस बात की शिकायत कर रहे हैं कि जो बीज मिलना चाहिए वो नहीं मिल रहा है और जो बीज कंपनियां हैं वो सारे का सारा कमीशन खोरी करके अपनी जेबें गर्म कर रही हैं, किसानों को उसका फायदा नहीं हो पा रहा। ये तथ्यात्मक बात कही है और पब्लिक डोमेन में आज सारे संपादकों को, सारे पत्रकारगणों को, जर्नलिज्म के जितने भी लोग हैं उन सबको वो डॉक्यूमेंट्स आज फॉरवर्ड भी किए गए हैं, जो प्राप्त हुए थे सारे के सारे दे दिए गए हैं।
ठीक है,
कोई कोई मनगढ़ंत या हवा में कोई आरोप नहीं लगाया जा रहा है।
सतीश एलिया जी को भी शामिल कर लेती हूं मैं।
इसकी गंभीरता को समझना चाहिए।
सतीश एलिया जी, सरकार जब सरकारें बनानी होती हैं तो पार्टी जो तमाम सियासी दल हैं किसानों के नाम पर बड़े-बड़े वादे करते हैं, लोक लुभावने वादे किए जाते हैं और उसके बाद तब भी किसानों का हश्र क्या है वो किसी से छिपा नहीं है, जग जाहिर है। और अब ये नया शिगुफा कह लीजिए या शैलेंद्र जी कह रहे हैं कि भैया पूरा सब कुछ पब्लिक डोमेन पर है, तमाम कागजात, उसके बावजूद भी कृषि मंत्री का सबूत मांगना, क्या देख रहे हैं आप राजनीति से परे?
देखिए देखिए शगुफा तो नहीं ही है। मुझे करीब करीब बत्तीस वर्ष पत्रकारिता में हो गए और मैं लगातार प्रशासन और सरकार और विधानसभा कवर करता रहा हूँ। दस वर्ष दिग्विजय सिंह जी की जब सरकार थी और अब बीस साल से बीजेपी की सरकार है। हमें तटस्थ होकर अगर हम बात करें, खाद, बीज और किसानी की बात करें, तो ये बिल्कुल तय है कि किसानों को बहुत बड़े इलाके में मध्य प्रदेश के बहुत सारे मामले लगातार ये आते हैं कि नकली खाद, नकली बीज, नकली कीटनाशक ये किसानों को मिलता है और इसमें जो विक्रेता कंपनियां हैं और उसमें कई जो जो तंत्र है कृषि विभाग का या जो भी जैसे बीज निगम है और इस तरह की जो संस्थाएं हैं उनके लोग भी उसमें इन्वॉल्व रहते आए हैं।
अगर आप पिछले 30 या 40 साल पहले से अभी तक के जो कृषि से संबंधित जो संस्थाएं हैं, जो निगम हैं, बीज निगम है जैसे या और मार्कफेड है, तमाम तरह की जो संस्थाएं हैं, उनमें जो लोग पदस्थ रहे हैं बड़े बड़े पदों पर और सामान्य पदों पर भी, अगर उनकी संपत्तियों को अगर आप देखेंगे तो आप दंग रह जाएंगे।
हम्म।
और कई बार मैंने भी खबरें छापी Congress की सरकार के समय भी और भारतीय जनता पार्टी के समय भी कि नकली खाद बीज मिलता है और ये मामले कई बार सामने आए हैं। तो सरकार बदलने से ये तंत्र बदलता नहीं है। लगभग सारे राजनीतिक दलों के सारे कार्यकर्ता अपने आप को, सारे विधायक सांसद अपने आप को ऑफिशियली किसान शो करते हैं और किसान शो करने के नाम पर इनकम टैक्स वगैरह में रिबेट भी लेते हैं, खूब फायदा लेते हैं।
हाँ। हाँ।
लेकिन जो असल में किसान है उसको इस तरह की समस्याएं लगातार आती रहती हैं। ये जो ताजा मामला है Jitu Patwari का, हो सकता है उसमें कोई राजनीति हो और भारतीय जनता पार्टी चूंकि सत्ता में और उसका विरोध करे, लेकिन मेरा कहना यह है कि सच्चाई से इसकी जांच तो होनी ही चाहिए।
हम्म।
वो इसलिए क्योंकि ये इस तरह की चीज़ें होती रही हैं, सर्टिफाइड दिखा देते हैं बीज, लेकिन वो सर्टिफाइड होता नहीं है। किसानों के साथ ठगी होती है, किसान ठगे जाते हैं। तो ये कहना कि कागज सबूत जो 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 आरोप उन्होंने लगाए हैं उनके अलावा वैसे भी उनकी जांच होनी चाहिए। बड़े पैमाने पर इस तरह के मामले होते रहते हैं, किसानों के साथ ठगी होती है, इसकी जांच निश्चित रूप से उच्च स्तर पर होनी चाहिए। Congress राजनीति कर रही है, आप उसको राजनीतिक जवाब दीजिए, लेकिन जहां तक किसानों का मामला है, किसानों के मामले में बहुत गंभीरता दिखानी चाहिए, ऐसा मेरा अपना मानना है।
जी अनिल यादव जी, अनिल जी, पूरी चर्चा को आपने सुना अभी तक, नेहा बग्गा जी का जवाब भी आपने सुना, क्योंकि आप यूनियन के अध्यक्ष हैं, तो किस तरह से किसानों की समस्या का हल ढूंढा जा सकता है?
देखिए, नेहा बग्गा जी तो मरे सांप को मार रही हैं लंबे समय से। भाई अभी अजगर जो किसानों को नील रहा है उस पर विशेष ध्यान देने की ज़रूरत है। और आप देखते आ रहे हैं कि खाद बीज की जो समस्या है उससे किसान जूझता है और वास्तविकता जो जड़ है वो खाद और बीज ही है, दोनों किसानों को जो जिंदा रखे हुए हैं। बाकी प्राकृतिक आपदा है उसका मार भी झेलता आया किसान, लेकिन कहीं से कहीं जो आपके हाथ में है, सत्ता के हाथ में, वो तो आ, कम किसानों को उपलब्ध कराइए। अब आप देखेंगे अभी बीज की समस्या चल रही है और जब खाद का आएगा समय तो खाद के समय पे कोई अटैक से मर रहा है किसान, कोई लाइन में लगा हुआ है। इस प्रकार से नेहा बग्गा जी से कहना चाहूँगा कि अपनी सत्ता में रहते हुए सरकार तक ये बात को पहुँचाएं कि ये सब बातों को कि सबूत लाइए, ये लाइए, भाई आपको प्रमाणित दिखता है, सारी चीज़ें चैनल पे आती हैं और आप देखेंगे सर्च करके, या आप कृषि मंत्री जी से निवेदन करना चाहूँगा अगर समय है तो वो मेरे साथ चले, मैं बताने को तैयार हूँ कि कहाँ कहाँ फसलें चौपट हुई है, कहाँ कहाँ खाद और बीज की समस्याएं हैं, कहाँ पे जो है अमानक खाद है, कहाँ पे क्या है। फाउंडेशन बीज तक, फाउंडेशन बीज तो वैज्ञानिक तैयार करते हैं और फिर खेतों में जाता है, वो भी खराब हो रहा है। तो बाकी तो छोड़िए, अमानक तो अपनी जगह छोड़िए, क्या करते हैं खेत में किसान जैसे बताना कि बीस बोरे का उत्पादन है और दो दो तीन तीन व्यापारियों को दो दो तीन तीन जगह उनको आ, आ, मानक बीज बना करके बेच रहे हैं, तो ये तो बहुत ही गलत है और इस प्रकार से इनको दंडित किया जाना चाहिए, इनके लिए कोई कानून बनना चाहिए और इनको जो है बड़ी से बड़ी सजा देना चाहिए। एक अगर किसान का फसल बर्बाद होती है तो उसका पूरा परिवार बर्बाद हो जाता है, उनके बच्चों की पढ़ाई लिखाई बर्बाद हो जाती है, वो आत्महत्या की कगार पे खड़ा हो जाता है। इसके जिम्मेदार कौन है? तो ऐसे लाखों करोड़ों किसान हैं जिनको ये समस्याओं को भोगना पड़ता है खाद बीज के कारण। तो ये सिर्फ सोए हुए हैं और सबसे अधिक अगर कमाई होती है सरकारों की तो वो किसान समाज से होती है, नंबर दो से होती है।
जी ठीक है,
पटवारी जी का कहना, Jitu Patwari जी का कहना अपनी जगह है, लेकिन सरकारें जो कमा खा रही हैं, जो सत्ता का लो, लो भोग रही हैं, वो किसानों से भोग रही हैं। सब्सिडी के नाम पे कितनी सब्सिडी भी खाई जाती है, अगर आप देखेंगे तो सब्सिडी भी जो है उपलब्ध नहीं कराई जाती, कागजों पे दी जाती है। तो किसानों के नाम से कितना पैसा बटा बटोरोगे? जहां उपलब्धता की आवश्यकता है, जहां बीज की और खाद की आवश्यकता, वो तो उपलब्ध कराइए।
ठीक है,
जि, जितना खा रहे हैं वो खाइए, लेकिन कम से कम उनके घर परिवार को मत खाइए, उनको आत्महत्या के कगार पे मत छोड़िए।
जिस चीज के नाम पर खाया जा रहा है वो चीज तो मुहैया कराई जाए, है ये कहना चाह रहे हैं आप। ठीक है नेहा बग्गा जी, सुना आपने।
जी।
नहीं, मैंने तो पूर्व में भी कहा कि और आपने भी बाइट को सुनाया है कि माननीय कृषि मंत्री जी कह रहे हैं कि अगर इस प्रकार की कोई गड़बड़ी है तो उस पर जांच होगी। और ये तो भारतीय जनता पार्टी ने सदैव करके भी दिखाया है कि अगर कोई बिचौलिया है, कोई किसान को अगर नुकसान पहुंचाने की बात कर रहा है तो उस पर भारतीय जनता पार्टी ने हमेशा एक्शन लिया है और बहुत सतर्कता के साथ में लिया है। पर मूल बात तो यह है कि Jitu Patwari जी जिनके कहने से हम बहस कर रहे हैं और उनका इशारा जिस ओर है उसको भी तो समझने की सबको आवश्यकता है। क्यों नहीं माननीय Jitu Patwari जी जाकर एफआईआर दर्ज कराते? क्यों नहीं माननीय Jitu Patwari जी वो कागज जो है वो कृषि मंत्री जी को देते? क्यों नहीं उसको सार्वजनिक प्लेटफॉर्म पर आना चाहिए? अगर किसी प्रकार की कोई गड़बड़ी है तो उसको सार्वजनिक प्लेटफॉर्म पर आना चाहिए और तभी उन त्रुटियों का सुधार होगा।
जी
तो मेरा दो कहने की बात है कि एक जो उनके आपस का kamalnath जी के साथ दंगल है, जिसमें ये सारे, चाहे नेता प्रतिपक्ष हो चाहे Jitu Patwari जी हो, जो कह रहे थे कि मुखौटा किसी और का है, ये आपसी लड़ाई के बीच में किसानों के अगर ये वाकई में हितैषी हैं तो इन्हें उसको भांडा फोड़ना चाहिए, सामने लाकर रखना चाहिए।
ठीक है,
क्योंकि यही बताते थे कि चाहे शराब माफिया हो, चाहे खनन माफिया हो, चाहे रेत माफिया हो, चाहे किसानों का नुकसान हो, वो सब kamalnath जी की आड़ में हो रहा है। तो ये सब सामने आने चाहिए और सरकार तत्परता के साथ सदैव इस काम को करती आई है, आगे भी करेगी।
तो जो अगर घोटाला हुआ भी है तो जांच सरकार कराएगी, आप लोग ये कह रहे हैं कि, लेकिन किसान इंतजार कर रहे हैं कि कब उनकी समस्याओं का समाधान उन्हें मिल पाएगा। बहुत धन्यवाद आप सभी का ही MP Ki Maha Debate में शामिल होने के लिए। और यहाँ पर जो तमाम आरोप लगाए गए हैं Jitu Patwari की ओर से, कृषि मंत्री ने कह दिया है कि सबूत लाइए, सबूत आएंगे नहीं आएंगे वो बात की बात है, लेकिन सियासत जारी है। मध्य प्रदेश की महा डिबेट में इतना ही, खबरें लगातार जारी है।